पालक साग का पराठा या फिर सब्ज़ी तो आपने कई बार बनाया होगा और कद्दू का सब्ज़ी आपने कई बार बनाया होगा, खाया होगा। तो चलिए आज हम बनाते हैं पालक साग और कद्दू से कुछ अनोखा रेसिपी। तो बहुत ही कमाल की बनने वाली है ये पालक और कद्दू से। ये बिल्कुल न्यू रेसिपी है तो आप इसे ज़रूर देखिएगा। सर्दियों का टाइम है, अभी काफ़ी ज़्यादा हरी हरी सब्ज़ी आ रही है तो आप अपने घर में इस तरीके का रेसिपी बना सकते हैं, अपने बड़े बच्चों को खिला सकते हैं, सभी को काफ़ी ज़्यादा पसंद आने वाली है। अगर आपके बच्चे कद्दू का सब्ज़ी नहीं खाते हैं तो आप उसे इस तरीके से खिला सकते हैं। सब्ज़ियाँ हमारे शरीर के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होती हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। तो यहाँ पे मैंने दो कप के करीब चावल और एक कप के करीब चना दाल, इसे मैंने रात भर के लिए भिगो दिया था। भिगोने के बाद इसे मैंने पानी से बाहर निकाल लिया है। तो अब इसे हम डालेंगे ग्राइंडिंग जार में। तो जार को हम पूरा नहीं भरेंगे, पीसने के बाद डबल हो जाती है ये मिश्रण। तो मैंने आधा ही भरा हुआ है, अगर आपको ज़रूरत पड़े तो आप हल्का पानी भी डाल सकते हैं। तो सारे मिश्रण को हमने पीस लिए हैं, अब इसमें हम डालेंगे मसाला। तो इसमें हम पाउडर मसाला का इस्तेमाल नहीं करेंगे, इसमें मसाला को हम पीस लेंगे। तो आठ से दस हमने डाले हैं लहसुन की कलियाँ और नौ से दस डाले हैं हरी मिर्च। थोड़ा तीखा बना रही हूँ, मिर्च ज़्यादा तीखा नहीं है। एक चम्मच डाला है साबुत जीरा, आधा चम्मच डाला हुआ है काली मिर्च। सभी को ग्राइंड करने के बाद हमने साइड में रख लिए हैं। अब मैंने यहाँ पे लिया है एक छोटा सा कद्दू। तो सबसे पहले कद्दू को हमें अच्छे से छोटे छोटे पार्ट में कटिंग कर लेना है। तो मैंने कुछ इस तरीके से कटिंग कर लिया है, देख सकते हैं आप। काटने के बाद इसे मैंने अच्छे से धो लिया है। धोने के बाद मैंने गैस पे चढ़ा दिया है। अब इसमें हम हल्का सा नमक डालेंगे, ज़्यादा नमक हम अभी नहीं डालेंगे, नमक हम आगे भी इस्तेमाल करने वाले हैं। तो बस इसमें सिर्फ हमें नमक ही डालना है, पानी हमें नहीं डालना है, क्योंकि कद्दू को मैंने धो लिया है तो इसमें थोड़ा बहुत पानी है और नमक डालने से थोड़ा बहुत पानी इसमें से रिलीज़ होगा। तो इसे अब हम ढक देंगे और गैस की फ्लेम हाई करते हुए इसे हम पका लेंगे। तो तीन से चार मिनट हो चुका है, इसे हम चेक कर लेते हैं। तो देख सकते हैं कद्दू जो है काफ़ी अच्छे से पक चुका है, नमक डालने से काफ़ी सारा पानी रिलीज़ हुआ है। तो इसे हम फटाफट से बाहर निकाल लेते हैं। अब जो हमने मिश्रण को पीस करके रखा हुआ था उसे हम चेक कर लेते हैं। अब इसमें हम डालेंगे ये कद्दू। कद्दू को मैंने निकाल लिया है पानी से बाहर। तो सारे कद्दू को हमें इसमें डाल देना है और एक करची की मदद से इसे हम अच्छे से मिला लेंगे।
तो हल्के हाथों से इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। तीन से चार मिनट तक इसे हमें कंटिन्यू चलाते जाना है ताकि सारे मिश्रण जो है काफ़ी अच्छे से मिक्स हो जाए। तो अब इसमें हम ऐड कर लेते हैं नमक। कद्दू उबालते समय भी हमने हल्का नमक डाला था तो ध्यान देते हुए हमें नमक को डालना है। नमक डालने के बाद इसे हमें फिर से अच्छे से मिक्स कर लेना है। जितना अच्छा से हम मिक्स करेंगे, उतना खिली खिली पकौड़ियाँ निकलेंगी। तो ना तो मैं इसमें बेकिंग पाउडर का इस्तेमाल कर रही हूँ और ना ही इनो का। तो बस इसे हमें अच्छे से मिक्स करते जाना है। तो अब मैंने यहाँ पे लिया हुआ है पालक साग। तो इसे मैंने छोटे छोटे पार्ट में कटिंग करके अच्छे से धो लिया था। धोने के बाद इसमें अब हम डाल देंगे। तो पालक साग को मैंने उबाला नहीं है, बिल्कुल इसी तरह ही डालना है हमें, सिर्फ़ कटिंग कर लेना है छोटे छोटे पार्ट में और इसमें डाल देना है। तो पालक साग हम ज़्यादा नहीं डाल रहे हैं, लगभग सौ ग्राम के करीब मैंने इसमें पालक साग डाला हुआ है। डालने के बाद इसे मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है, देख सकते हैं आप। तो मैं इसे आपको थोड़ा नज़दीक से दिखा देती हूँ। तो ये फाइनली मेरा मिश्रण तैयार हो चुका है। तो अब चलते हैं गैस की तरफ़। तो गैस पे कढ़ाई में मैंने तेल डाल दिया था गर्म होने के लिए। तो तेल काफ़ी अच्छे से गर्म हो चुकी है। तो बस अपने हाथों की मदद से हमें कुछ इस तरीके से मिश्रण को उठाना है और हल्के हल्के हाथों से हमें इस तरीके से तेल में डालते जाना है। तो दोस्तों ध्यान दीजिएगा, कुछ इस तरीके से हमें धीरे धीरे करते हुए डालते जाना है ताकि तेल जो है आपके हाथ पे ना पड़े। तो डालने के बाद देख सकते हैं मैंने यहाँ पे एक करची लिया हुआ है। अब इसे हम हल्के हल्के हाथों से उलट पुलट कर लेंगे। इसे हम हाई फ्लेम पे नहीं तलेंगे, इसे हम मीडियम लो टू फ्लेम पे तलेंगे ताकि जो है ये हमारा कद्दू का पकौड़ी जो है काफ़ी अच्छे से पक जाए, बिल्कुल कच्चापन ना रहे। तो देख सकते हैं धीमे धीमे आंच पे काफ़ी अच्छे से पक चुका है। बहुत सुंदर कलर आया है इसका, देख सकते हैं आप। तो चलिए इसे अब हम फटाफट से बाहर निकाल लेते हैं। तो सारे पकौड़े को हमने बाहर निकाल लिया है, देख सकते हैं आप। तो बस इसी तरीके से हम दूसरा बेच भी डाल लेंगे। जब आप मिश्रण डालें तो गैस बिल्कुल मीडियम लो कर दें, ताकि आपके हाथों के ऊपर छींटा ना पड़े। तो देख सकते हैं दूसरा बेच भी मैंने फ्राई कर लिया है। तो फ्रेंड्स, बहुत ही कमाल की लगती है पालक और ये कद्दू की पकौड़ी। तो आपने कभी नहीं बनाया है, नहीं खाया है तो आप बनाइए, आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगी। अगर आप इसे एक बार बनाते हैं तो आप बार बार बनाना चाहेंगे। तो मेरे कहने पे फ्रेंड्स, आप इसे एक बार बनाइए, आपके घर में सभी को काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगी, बच्चों को भी काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगी। और बच्चे अगर कद्दू नहीं खाते हैं तो आप उसे इस तरीके से खिला सकते हैं, बिल्कुल यूनिक तरीका है। और इसे बनाना भी बहुत आसान है, आप झटपट से इसे बना सकते हैं। अगर आपको नहीं बनानी आती है तो जैसे मैंने वीडियो में बताया है तो आप उसे फॉलो कीजिए और बनाइए, आपको भी बनाना आ जाएगा। तो इसके साथ मैंने बनाया हुआ है टमाटर और हरी धनिया का तीखा चटनी।
चटनी के साथ बहुत ही कमाल की लगती है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिया कीजिए। आप लोग देखने के बाद लाइक नहीं करते हैं फ्रेंड्स, तो बनाने में काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगती है। तो फिर से मिलते हैं अगले नए वीडियो में।